सब छात्र छात्राओं के लिए बड़ी खुशखबरी है। मैं बता दूं, एसटीईटी व D.E.L.E.D के प्रथम वर्ष की परीक्षा हुई स्थगित। यह परीक्षा को क्यों रद्द कर दिया गया, इसकी जानकारी आपको Education Job Update channel के माध्यम से मिलेगा। तो ज़रूर आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखने का प्रयास करें कि आपके साथ आखिर ऐसा क्यों हुआ। तो सबसे पहले आप लोग को मैं बता दूं, इसका दृश्य जो है वो आप लोग एक बार ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पे मैं आप लोगों के बीच अपडेट लाने का प्रयास कर रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे आपको देख रहे हैं, अ, पटना बकरीद 17 जून को है। इसके मद्देनज़र 18 जून को आयोजित होने वाली एसटीईटी 2024 प्रथम तथा D.E.L.E.D के प्रथम वर्ष की परीक्षा को स्थगित कर दिया जाएगा, स्थगित कर दिया गया है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा D.E.L.E.D सत्र 2023-25 के प्रथम वर्ष की परीक्षा 18 से, तो 18 से आपको यहाँ पे बताया जा रहा है 25 जून तक निर्धारित किया है। इस बीच तेईस चौबीस, तेईस पच्चीस की प्रथम परीक्षा 18 से 25 जून तक निर्धारित है। इसी क्रम में 17 जून को बकरीद के मद्देनज़र अभ्यर्थियों के हित में D.E.L.E.D के प्रथम दिन की परीक्षा आप लोगों के बीच आयोजित करने वाली है। इसको आप लोग ध्यान से देखिए क्या होता है। 18 जून को आयोजित होने वाली परीक्षा को समिति द्वारा स्थगित कर दिया गया है। उक्त तिथि की परीक्षा के आयोजन के संबंध में आपको यहाँ पे सूचना बाद में दी जाएगी। तो जितने भी छात्र छात्राएं हैं, आप लोगों को मैं बता दूं, आप लोगों का परीक्षा जो है वह कैंसिल हो चुका है। 18 से 25 जून तक निर्धारित है। इस बीच में आप लोग 17 तक बकरीद का पर्व था, इसीलिए इस कारण से परीक्षा को रद्द कर दिया गया। आप चाहते हैं इस तरह के नए अपडेट, तो आप लोग Education Job Update channel के माध्यम से देखें और शेयर करने का प्रयास करें, फॉलो करने का प्रयास करें, ताकि हमेशा मैं आप लोगों के बीच एक अपडेट देने का प्रयास करूं। मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।